नालगट सेवा सुशासन और ग्रीव कल्यान की नौ वर्ष पूरे होड़े के उपलक्ष में देश भर में जन संपत का भ्यान चलाया जा रहा है शिम्ना सांसदी शेत्र से सांसल सुरेश कश्यप ने जिला सोलन के उपमंडल नालगट की इक्राम पंचाय सरोर में विकास कारे काश्यु भर्म किया उन्होंने भाजपा की नीटियों के बारे में जन्ता को सुम्बोधित करते हुए कहा कि नालगट विधांसबाश्येत्र से भर्म कुर्पूर सहयोग बीते लोग सभाचुनावों में मिला था और ऐसा ही सहयोग एक बार फिर से देना होगा उन्होंने कहा कि सांसर निधी से दर्जिलों की संख्या में विकास कारे करवाई है और भर्म विकास आगे भी करवाए जाएंगे एंस्टानियूज के लिए नालगट से बिरुरिको अरे आपके सामने मुझे कुछ कहने कि आउशकता नहीं है लेकिन मैं इतना वश्य कहना चाहूँगा कि नौ वर्ष का जो कारेकाल रंद्रे बोधी जी का रहा है और इन नौ सालों में जिस प्रकार से इस देश का विकास हुआ है बोधी जी के कारण आज पुरी दुनिया में हमारे देश की जो छवी बनी है आज दुनिया के अंदर अलग पैचान के साथ हमारा देश खड़ा है हमने उस समय देखा है 2014 से पहले का जब पती दिन कोई ना कोई गोटाला होता था कभी तुनिया में हमारा देश खड़ालों के लिए बनाम हो गया था कभी तूजी स्वेक्टर गोटाला होता था कभी तूजी स्वेक्टर गोटाला कभी खेल गोटाला कभी अलाज गोटाला कभी पंडूपी गोटाला कभी हेलिकोप्टर गोटाला कभी टेलीकॉम का पड़ो गोटाले लेकिन 2014 के बाद किसी ने एक भी गोटाले के बारे में सुना है इकले इनका तो इत्यास रहा क्योंकि राजीव गांदी से प्रधार मंत्री थे और सोय मुने ने कहा था कि मैं उपर से एक रुपया भेजता हूं जब तक लावार्ती तक पहुचता है 15 पैसे बसता है पुचासी पैसे रास्ते में ही गायब हो जाते थे इतना भश्टा चार था बंदाजा नहीं लगा सकते मने पुचासी पैसे भश्टा चार भो सकते रुपह में से लेकिन इन नो सालों में एक भश्टा चार का मामला नहीं आया बोधी जी अगर 2000 रुपे किसानों के खातों में किस बटम दबा के करते हैं 2000 रुपे अत्रणत किसानों के खातों में आता है एक रुपे का भी बश्टा चाहने नहीं आता है और इन नोत सालों में हमने देखा है सेवा, सुशाशन, गरीव कल्या और जिस परकार से अरजब तुन्या के अंद्रा लगता है